राधे राधे, जय माता दी। आप सभी का स्वागत है और आप सब ठीक और स्वस्थ होंगे, यही आशा करते हुए आज मैं आपको दिखा रही हूँ जो फैब्रिक दिखा रही हूँ, जो कि अभी बहुत सारे त्यौहार आने वाले हैं, जैसे कि होली, शिवरात्रि, नवरात्रि, चैत्र नवरात्रि, राखी। तो इस वजह से मैं गई थी मार्केट, तो वहाँ मुझे कुछ फैब्रिक पसंद आए तो वो मैं लेकर आई हूँ, तो आपको दिखा रही हूँ। ये फैब्रिक लहरिए में है, इसे कोटा डोरिया फैब्रिक बोला जाता है। ये कोटा में ही बनता है और बहुत ही सुंदर सा फैब्रिक होता है, जिसमें इसमें डोरे जैसी धागे लगी हुई होती, जैसे कि आपको इसमें दिखाई दे रही होगी। और इसी के साथ साथ इसके ऊपर बहुत ही अच्छा प्रिंट है और बहुत ही अच्छा इसमें डिज़ाइन सितारों का और गोटे का दे रखा है। तो मुझे बहुत प्यारा लगा और बहुत अच्छा लगा, इसलिए मैंने इसे लिया है। और जो भी मैं भगवान जी के लिए कपड़े लेती हूँ वो मैं एक एक मीटर ही लेती हूँ, जिससे सभी की पोशाक बन जाए। और जब हम हैवी फैब्रिक कपड़ा लेते हैं ना, तो वो एक एक मीटर में ही देते हैं। ऐसा आधा मीटर या फिर हम छोटा सा लेना चाहते हैं तो नहीं देते हैं। तो ये देखिए, ये दूसरा फैब्रिक है, ये भी बहुत प्यारा है। इस फैब्रिक का जो कपड़ा है वो कॉटन, सिल्क और पॉलिस्टर तीन कपड़ों से बनकर ये फैब्रिक बनता है और बहुत ही प्यारा प्रिंट है इसका और बहुत ही ट्रेंड में है और बहुत ही सुंदर इसकी डिज़ाइन है। कमल की कलियों की और गाय की पिछवाई इसमें पैटर्न बोल सकते हैं, pichwai print है इसके ऊपर और बहुत ही प्यारा लगता है। जैसे कि गर्मी आने वाली है तो उस हिसाब से ये बहुत सुंदर लगने वाला है। तो इसका मैंने मोर कंठी कलर लिया है, क्योंकि मोर कंठी कलर आजकल बहुत ट्रेंड में है और मोर कंठी कलर मैंने पहनाया भी नहीं है। और ये दूसरा फैब्रिक है और ये भी एक मीटर है। सभी फैब्रिक एक मीटर ही है। इसका प्रिंट बहुत प्यारा है और बहुत ही सुंदर सा फैब्रिक है और सभी का एक अपना ही लुक है कपड़े में। अगर आप देखोगे तो सभी की डिज़ाइन बहुत सुंदर है और जो इसका बॉर्डर है, इस इस कपड़े में बॉर्डर भी इसके साथ प्रिंट हुआ हुआ आया है। और इसका फैब्रिक भी कॉटन, सिल्क और पॉलिस्टर तीन से बनकर बना हुआ है और बहुत ही सुंदर सा है। जैसे गर्मियों में बहुत ही अच्छा रहने वाला है और वो सिल्क होने की वजह से इस कपड़े में शाइनिंग भी है और मजबूत है और बहुत ही सुंदर सा फैब्रिक है। अब इसी के साथ अब मैं आपको तीसरा दिखा रही हूँ। उसकी प्रिंट सबसे प्यारी है, आपका मन आ जाएगा उस कपड़े के ऊपर। तो देखिए ये बहुत ही प्यारी प्रिंट है। सभी में तीन चार कलर थे, लेकिन जो मुझे पसंद आया या फिर मुझे जो अच्छा लगा वो कलर, और भगवान जी को भी जो ड्रेस जिस कलर में बनवानी थी तो उन्होंने मेरे दिमाग में डाला, ऐसा बोल सकते हैं आप, तो वो मैंने फैब्रिक लिया है, वो कपड़ा मैंने लिया है। तो इसमें कमल बने हुए हैं और कमल की कलियाँ भी बनी हुई हैं छोटी छोटी, और पिछवाई पेंटिंग भी इसे बोला जाता है और बहुत सुंदर लगता है, बहुत प्यारा लगता है ये आ, कपड़े की पोशाक बनी हुई, या फिर अभी आ, समर है, समर आने ही वाले हैं, अभी हल्की हल्की सी और सर्दी कम होने लगी है और समर आने ही वाला, तब इसकी हम जैसे चादर बनाएं लड्डू गोपाल जी के लिए या फिर पोशाक बनाएं, युगल जोड़ी के लिए पोशाक बनाएं तो बहुत अच्छी लगती है। तो ये मैं छोटी पतली पतली मुझे बनारसी लेस चाहिए थी, नहीं मिल रही थी, बहुत ही मुश्किल से मिली है। बहुत अच्छी लगती है, बहुत प्यारी लगती है ये छोटी छोटी लेस पतली पतली सी, क्योंकि जो हमारे युगल जोड़ी जी होते हैं ना, उनके जब वो विग्रह उनके छोटे होते हैं, उनके कंधे भी छोटे होते हैं, जब ये बॉर्डर उनके कंधे से लगकर आता है ना तो बहुत प्यारा लगता है। तो मुझे ऐसा ही कुछ चाहिए था, तो मुझे बहुत ही अच्छी ये लेस लगी, तो मैंने ये दो कलर में लिए हैं, एक पिंक में और एक ब्लू में। बहुत ही प्यारा इसका डिज़ाइन भी बहुत अच्छा है, इसमें बेल है। और ये दूसरी, ये भी बनारसी है, इसका डिज़ाइन बहुत ही प्यारा है, कैरी में बनी हुई है और इस ये ब्लू कलर में है। और आ, कुछ लेसेस जो मुझे समझ में आई और मुझे अच्छी लगी वो मैंने ली है। और ये देखिए, ये सितारों वाले लेसेस हैं, ये भी बहुत अच्छी, ये वेलवेट के ऊपर बनी हुई है। इसके तीन चार कलर मैंने लिए हैं, लेकिन आ, मिल नहीं रहे हैं। ये येलो है और एक मैंने पिंक लिया है, एक रेड लिया है और एक ग्रीन लिया है, चार कलर लिए हैं। और ये बहुत अच्छी ट्रेंड में चल रही है ये लेसेस, और ये भी बहुत प्यारी लेस है, फर में बनाते हैं तो। और तो इस तरह से ये सारी शॉपिंग है और बहुत ही अच्छी आ, कोशिश करी है कुछ अलग पोशाक उनकी बने। बाकी आप मुझे ज़रूर से बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा है और ये फैब्रिक आपको युगल जोड़ी जी के लिए, हमारे लड्डू गोपाल जी के लिए, माता रानी की के लिए पोशाकें बनेंगी, कैसी लगेंगी और कैसा फैब्रिक लगा है वो भी मुझे ज़रूर से बताएं। तो वेलवेट के मैंने तीन चार फैब्रिक लिए हैं, प्लेन में ही लिए हैं, एक ग्रीन, रेड, येलो। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद। जय माता दी, जय श्री कृष्णा, राधे राधे।